घर के अंदर बड़े बुजुर्गों का होना यानी एक गौरव की बात है, एक सम्मान की बात है। जिस घर के अंदर बड़े बुजुर्गों का सम्मान होता है उस घर के अंदर सुख शांति समृद्धि अपने आप आती चली जाती है। जिस घर के अंदर बड़े बुजुर्गों का सम्मान होता है उस घर के, उस परिवार के लोगों का चारों तरफ सम्मान होता है। अगर एक घर के अंदर छोटा सा बच्चा है, उस छोटे से बच्चे की ज़रूरतों को पूरा करना है तो माँ बाप अपनी पूरी ज़िंदगी उस बच्चे की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए लगा देते हैं। बच्चे को अगर अच्छा खाना चाहिए, माँ बाप पूरा करते हैं। बच्चे को अगर अच्छे कपड़े चाहिए, माँ बाप उसकी ज़रूरतों को पूरा करते हैं। बच्चे को अगर खिलौना चाहिए, माँ बाप उसकी ज़रूरतों को पूरा करते हैं। बच्चा अच्छे से अच्छे स्कूल के अंदर पढ़े, अच्छी से अच्छी education ले, माँ बाप उस ज़रूरतों को पूरा करते हैं। यानी माँ बाप बच्चे की हर प्रकार की ज़रूरत को पूरा करने का प्रयास करते हैं, चाहे उनकी सामर्थ्य हो या उनकी सामर्थ्य ना हो, फिर भी अपने बच्चे के लिए वो पूरा घिस जाते हैं। लेकिन जब वो माता पिता, वो बड़े बुजुर्ग हो जाते हैं, जब घर के अंदर वो लाचार हो जाते हैं, उस टाइम पे अगर हम उनकी कदर ना करें तो समाज के अंदर हमारी जो इज्जत होती है वो इज्जत भी किसी काम की नहीं होती है। बड़े बुजुर्गों का सम्मान यानी जो बड़े बुजुर्ग होते हैं किसी भी घर के अंदर वो उसकी धरोहर होती है और धरोहर को संभालना हमारी जिम्मेवारी होती है, हमारा नैतिक फ़र्ज भी होता है, क्योंकि उन्होंने हमारे लिए पूरा अपना शरीर घिस दिया, पूरा जीवन घिस दिया और जब उनको हमारी आवश्यकता होती है तो उस टाइम पे हम उनको घर से निकाल के वृद्धा आश्रमों में, सड़कों पे धक्के खाने के लिए छोड़ देते हैं। ये हमारे समाज के अंदर, हमारी संस्कृति के अंदर कभी भी नहीं रहा है और नहीं था। अगर आप देखें तो भारतीय संस्कृति के अंदर तो वृद्धा आश्रम नाम का कोई शब्द भी नहीं है। तो फिर हम किस दिशा में जाके अपने जो बड़े बुजुर्ग होते हैं, घर की जो धरोहर होती है, उसको फिर सड़क पे धक्के खाने के लिए क्यों छोड़ देते हैं, क्यों उस उनका सम्मान नहीं कर पाते? हमारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए जिन्होंने पूरा अथक प्रयास किया, पूरी मेहनत की, पूरा हमें पढ़ाया लिखाया, एक अच्छे ओहदे पर पहुंचाया, अच्छी पोजीशन पर पहुंचाया, लेकिन हम उस अच्छी पोजीशन को प्राप्त करके आज हम उनका सम्मान करना भूल जाते हैं। हम विदेशों के अंदर सेटल हो जाते हैं और माँ बाप किसी घर के कोने के अंदर पड़े रहते हैं।
आज तो ऐसी स्थिति आ गई कि हम लोग विदेशों की तरफ तो भागने लगे हैं, लेकिन जो माता-पिता हैं उनके पास रहना पसंद भी नहीं करते। और एक समय फिर ऐसा आता है, बहुत सारे केस ऐसे आते हैं, आपने आप अपने आस पड़ोस में सुना भी होगा कि बुजुर्ग दंपत्ति है, उनमें से अगर एक चला जाता है तो दूसरे की मौत कब हो गई पता भी नहीं चलता और बेटा बैठा है विदेश में। जो माँ बाप हमारे लिए इतना अथक प्रयास करते हैं, उनके अनुभव की अब हमें आवश्यकता होती है। एक आपको कहानी सुनाता हूँ, कहानी से आपको समझ में आ जाएगा बड़े बुजुर्गों की हमारे परिवार के अंदर, हमारे घर के अंदर कितनी अहमियत होती है। एक व्यक्ति पूरी ज़िंदगी कमाता है। पूरी ज़िंदगी कमाने का मतलब क्या कि उसके पास पचास रुपये हैं, पचास रुपये की वो सब्ज़ी खरीदता है और पचास रुपये की सब्ज़ी को सौ रुपये में अगले दिन बेच देता है। और घर का जो खर्चा है वो उसका पचास रुपये है, तो पचास रुपये बचा लेता है और पचास रुपये घर के खर्च में यूज कर लेता है। अगले दिन फिर ऐसे ही रूटीन होता है, पचास की सब्ज़ी खरीदता है और पचास रुपये बचाता है। यानी सब्जी अगले दिन की जो सब्जी खरीदनी है उसके पैसे वो पहले ही बचाता है, क्योंकि जो बिजनेस है, जो काम वो धंधा कर रहा है, उस धंधे में कोई भी रुकावट नहीं आनी चाहिए। अगर उसके अंदर रुकावट आएगी तो धीरे-धीरे परिवार के अंदर रुकावट आती चली जाती है, हमारी ज़रूरतों को पूरा फिर नहीं हो पाता। तो ऐसे ही वो पचास रुपये बचाता है, पचास रुपये की सब्जी खरीदता है और अगले दिन सौ की बेचता है, जो पचास बचते हैं अपने घर के अंदर यूज कर लेता है। अब ऐसा करते करते उसको काफ़ी समय हो गया, तो उसने अपने बच्चे को बताया, बेटा अब मैं तीर्थ यात्रा पे जा रहा हूँ और तीर्थ यात्रा से घूमता हुआ मैं किसी आश्रम के अंदर रहूँगा और तूने क्या करना है, पचास रुपए की सब्जी खरीदनी है, जितने की बिकेगी आपने ध्यान रखना है, लेकिन अगले दिन की जो सब्जी खरीदनी है उसके पैसे तेरे पास ज़रूर होने चाहिए। और वो फिर ऐसा कह के और चला जाता है। बेटा अच्छे तरह से उसके जो बिजनेस है, उसका जो काम है, उसको संभालता है, पचास रुपए की सब्जी खरीदता है, अगले दिन बाज़ार में मतलब बेच देता है, पचास रुपये बचाता है, पचास का घर का खर्चा हो जाता है। अगले दिन ऐसे ही रूटीन चलता रहा। एक दिन उसकी मिसेज ने बोला कि मेरा मन मिठाई खाने का है। अब उसको लगा भाई मिसेज ने बोला है मन मिठाई खाने का है, तो वो जो अगले दिन की सब्जी खरीदने के पैसे उसके पास पचास रुपये बचे थे, उसमें से वो दस रुपये की मिठाई खरीद कर ले आता है और वो अपना दे देता है। उसके बाद अगले दिन क्या करता है, फिर चालीस रुपए की सब्जी खरीदता है, अस्सी रुपए की बेचता है। घर का खर्चा पचास रुपए का था, तो अब उसके पास अगले दिन की सब्जी के कितने बचे, तीस रुपये। तीस रुपए की सब्जी फिर अगले दिन खरीदता है, वो साठ की बेचता है, पचास घर के खर्च में अब दस रुपये उसके पास बचते हैं। अगले दिन दस रुपये में क्या करे, तो वो फिर चला जाता है अपने पिताजी के पास। पिताजी मैं बहुत बड़ी मुसीबत में आ गया हूँ, घर का गुजारा चलना मुश्किल हो गया है, और आप मेरा मार्गदर्शन कीजिए। उसके पिताजी फिर कहते हैं क्या क्या हुआ, तो वो सारे की सारी डिटेल में अपना सारी की सारी बात बता देता है। और फिर उसके पिताजी कहते हैं बिल्कुल सिंपल है बेटा, तू आराम से इसको कर लेगा। तो क्या करना पड़ेगा पिताजी? तूने ऐसा करना है, आज जो तेरे पास में सामान है आपने क्या करना है, उस सामान को बचा के रखो और एक दिन का व्रत रख लो। और वो सारे घर के व्रत रख लेते हैं। अगले दिन जो पचास रुपये बचते हैं, दस रुपये वो उसके पास पहले से थे, तो वो क्या करता है, साठ रुपए की सब्जी खरीदता है, एक सौ बीस की बेचता है, घर का खर्चा पचास रुपये का, उसके पास सत्तर बचते हैं। अगले दिन फिर पचास सत्तर की खरीदता है, एक सौ चालीस की बेचता है, फिर उसके पास पचास बचते हैं। फिर नब्बे आ गया, नब्बे की फिर खरीदता है, एक सौ अस्सी। अब उसका व्यापार धीरे धीरे बढ़ता चला गया। यानी जो बड़े बुजुर्ग होते हैं उनकी जो अनुभव हैं, उनकी जो कहानियां हैं, उनकी जो सोच है, वो हमें आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती है। आपने देखा होगा अंगूर का रेट नॉर्मली क्या है, सौ सवा सौ रुपये किलो, डेढ़ सौ रुपये किलो, लेकिन वही अंगूर अगर पक जाते हैं और उनकी किशमिश बना ली जाए वो ही साढ़े तीन सौ रुपये किलो, यानी लगभग चार गुना तीन गुना बढ़ जाती है। तो यानी जो व्यक्ति पका हुआ है, जो व्यक्ति अपने अनुभव से जी रहा है, उसका जो अनुभव है हमारे लिए कितना काम आने वाला है, इस चीज़ का हमने ध्यान रखना है। इसीलिए घर के अंदर जो बड़े बुजुर्ग होते हैं उनकी महत्ता, उनका महत्व बढ़ जाता है, क्योंकि जब हम बचपन में अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए उनके ऊपर डिपेंड रहते हैं तो बुढ़ापे के अंदर भी उनकी जो ज़रूरतें हैं वो हमारे ऊपर डिपेंड होती हैं। और उनको भी कोई ऐसा व्यक्ति चाहिए जो उनके अनुभव सुन सके, जो उनकी कहानियाँ सुन सके, जो उनके पास बैठ सके, जो उनके साथ में प्यार बांट सके। अगर बड़े बुजुर्ग ऐसा करते हैं, हम उनके पास में बैठते हैं, तो कहीं ना कहीं हमारा जो ज्ञान है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। क्योंकि जब हम मझधार में लटक जाते हैं तो वही व्यक्ति होते हैं जो हमारी उंगली पकड़कर हमें आगे लेकर जाते हैं। आपने सुना होगा एक कहानी है, एक कहानी में क्या है कि भाई एक व्यक्ति का बड़े मुश्किल से शादी हुई और शादी बारात जानी थी, शादी फिक्स हो गई, तो उसने डिसाइड किया और लड़की वाले ने उसको बोल दिया शादी में कोई भी बुजुर्ग नहीं आना चाहिए। नाना होता है ना ना, यानी ना करने वाला, नाना अड़ गया मैं तो जाऊंगा। उन्होंने बोला भाई किसी पोटली के अंदर किसी उसमें छुपा लो, अगर उनको पता लग गया तो गलत हो जाएगा। और वो फिर नाना को लेकर चले गए, वहाँ चले गए, वहाँ जाके उन्होंने कोई डिमांड रख दी। अब वहाँ पे डिमांड रखी, वो डिमांड पूरी नहीं हुई। अब वो डिमांड क्या थी, भाई शादी करेंगे लेकिन शर्त ये है साथ में कोई नदी बह रही है, उस नदी के अंदर पानी की जगह अगर दूध बहे तो शादी कर देंगे।
अब सब भाई ऐसा कैसे होगा, इतना मतलब पानी की जगह इतना दूध कहाँ से आएगा। तो बारात लौटने लगी। किसी ने बोला भाई उस नाना को तो निकाल दो, वो नाना क्यों फंसा हुआ है। नाना को निकाल दिया, चल भाई नाना अब शादी नहीं होने वाली है। अरे क्या हुआ? कह रहे हैं भाई जो नदी बह रही है उसके अंदर अगर दूध बहे तो शादी करें। वो कहता है ये इतनी छोटी सी बात, इतनी छोटी सी बात के लिए शादी से मना कर रहे हैं, चलो बुलाओ मेरे को। तो वो कहते हैं भैया ऐसा करो, आप पानी निकाल लो, हम दूध बहा देंगे। अब अगले लड़की वालों को क्या लगा, भाई सा जरूर कोई ना कोई बुजुर्ग आया हुआ है, उस उसने ही इतनी बड़ी बात बोली है। तो जाहिर सी बात है कि जो बड़े बुजुर्ग होते हैं उनका जो एक्सपीरियंस है वो हमारे जीवन को आगे ले जाने वाला होता है, हमारे जीवन को आगे बढ़ाने वाला होता है। इसीलिए परिवार के अंदर उनकी जो अहमियत है वो ज़्यादा है। पहले संयुक्त परिवार होते थे, संयुक्त परिवार के अंदर सब मिलके बैठते, मिलके खाते, मिलके रहते। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, इस आधुनिकता की वजह से लोग गांव को छोड़कर, लोग अपनी संस्कृति को छोड़कर बाहर जाने लग गए। कोई शहरों में चला गया, कोई विदेशों में चला गया, और जो परिवार थे, संयुक्त परिवार थे, वो एकल परिवार हो गए। अब एकल परिवार में क्या है, अगर एक व्यक्ति होगा तो वो मानसिक रूप से बीमार हो जाता है, क्योंकि उसके पास में कोई बैठने वाला नहीं है, उसकी कोई सुनने वाला नहीं है। अगर कोई हमारे सुनने वाला नहीं होगा, अगर हमारे पास कोई बैठने वाला नहीं होगा, हमारे दिमाग के अंदर जो विचार है हम किसको कहेंगे, हम किसके साथ में बैठेंगे, हम किसके बारे में किसके बारे में चर्चा करेंगे, किसी के भी बारे में नहीं। माइंड के अंदर जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम घर कर जाती है और वो क्या करती है, हमारा मानसिक तनाव बढ़ा देती है। आज हम इसीलिए तो टेंशन में जी रहे हैं, हम इसीलिए तो आज बीमार ज़्यादा होते जा रहे हैं, क्योंकि परिवार के अंदर क्या होता था, एक दूसरे के सुख दुख को बांटने की कोशिश की जाती थी। तो परिवार की अपनी बहुत अहमियत है और बड़े बुजुर्गों का उस घर के अंदर, उस परिवार के अंदर होना एक गौरव की बात होती है। जिस घर के अंदर बड़े बुजुर्ग नहीं हैं, जिस घर के अंदर बड़े बुजुर्ग मान लो नहीं है या चले गए या भगवान के पास चले गए, आप उनसे पूछ के देखो बड़े बुजुर्गों की कीमत कितनी है परिवार के अंदर। और हमारे पास होते हुए भी हम उनकी कदर नहीं करते, वृद्धाश्रम में छोड़ रहे हैं। क्या है वृद्धाश्रम? अरे जिसने अपने खून का पानी बना दिया तुझे पालने के लिए और तू उसको उंगली पकड़कर वृद्धाश्रम छोड़ आया, ये नहीं होना चाहिए। ये भारतीय संस्कृति की पहचान नहीं है। भारतीय संस्कृति की पहचान है मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, अतिथि देवो भव।
जहां जिसको देवता माना जाता है। तो हमारी जो भारतीय संस्कृति है, भारतीय संस्कृति के अंदर माता-पिता की सेवा, बड़े बुजुर्गों की सेवा, ये हमारा परम धर्म होना चाहिए। और जिस घर के अंदर सेवा होती है उन लोगों का परम सौभाग्य है। वो परिवार गौरवशाली है, वो परिवार महिमामयी है। उस परिवार के अंदर बहुत ज़्यादा कष्ट, बहुत ज़्यादा दुख होने पर भी सब मिल बांट लेते हैं। उस परिवार की अहमियत यही है जिस घर के अंदर बड़े बुजुर्गों का सम्मान होता है। तो दोस्तों, ये थी एक मेरी वीडियो बड़े बुजुर्गों के संबंध के बारे में, उनकी महिमा के बारे में। अगर आपको पसंद आ जाए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। धन्यवाद।